बच्चों, हम सभी को पता है कि रोटी, कपड़ा और मकान, ये तीनों मनुष्य की मूलभूत आवश्यकताएँ हैं। और इन मूलभूत आवश्यकताओं में भी जब हम कपड़े की बात करते हैं तो कपड़ा किससे बनता है? कपड़ा कपास से निकाली हुई जो महीन रेशे होती हैं, उनसे जो धागे बनाए जाते हैं, उनसे कपड़े की बुनाई की जाती है। तो हमें जो हमारी एक मूलभूत आवश्यकता कपड़ा है, इसके विषय पर हम बात करते हैं। इससे संबंधित जो महत्वपूर्ण उद्योग है सूती वस्त्र उद्योग के विषय पर। तो सूती वस्त्र उद्योग के पहले हम जान लेते हैं कि वस्त्र उद्योग जो है वो कैसे अस्तित्व में आया, इसका इतिहास क्या रहा है और इसके लिए क्या-क्या आवश्यक बातें होती हैं। तो बच्चों, हम सभी को मालूम है कि कपड़े का जो इतिहास है वो संभवतः तब से आरंभ हुआ होगा जब मनुष्य ने आदिम मनुष्य जो था वो आदिम मनुष्य अपने सभ्यता की हर सीढ़ी को पार करता हुआ एक सभ्य समाज में कदम रखता है। तब से ही उसे कपड़े की आवश्यकता जो है वो महसूस होने लगी और ये वस्त्र उद्योग का जो विकास है हम तभी से प्रारंभ हुआ मान सकते हैं। इसी संदर्भ में हम देखते हैं कि कपड़े का निर्माण, जो कपड़े का निर्माण हमने बात की कि वस्त्र उद्योग के माध्यम से होता है और इसमें भी जो प्रमुख है वो सूती वस्त्र उद्योग है। और हमारी जो भारतीय अर्थव्यवस्था है इसमें तो इस उद्योग का एक विशिष्ट स्थान है, क्योंकि औद्योगिक उत्पादन में रोजगार के अलावा मतलब इस उद्योग से बहुत लोगों को रोजगार मिलता है और साथ ही साथ जो विदेशों से विदेशी मुद्रा प्राप्त होती है, इसमें भी इस उद्योग का महत्वपूर्ण स्थान है। वस्त्र उत्पादन में हम देखते हैं कि इस वस्त्र उद्योग का जो हमारी भारतीय अर्थव्यवस्था है उसमें जो पूरा औद्योगिक उत्पादन जितना भी होता है भारत में, उसका तेरह प्रतिशत जो है वो इस वस्त्र उद्योग से प्राप्त होता है। और साथ ही साथ हम बात करें कि सकल उत्पादन में, तो सकल उत्पादन का दो प्रतिशत जो है वो इस वस्त्र उद्योग के माध्यम से प्राप्त होता है और विदेशी मुद्रा का लगभग तेरह प्रतिशत जो है वो इस वस्त्र उद्योग के माध्यम से देश को प्राप्त होता है। साथ ही साथ हम बात करते हैं कि ये जो वस्त्र उद्योग है ये प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से पूरे देश के, हमारे भारत देश के लगभग साढ़े चार करोड़ जनसंख्या को रोजगार भी उपलब्ध कराता है।
तो ये बात हो गई वस्त्र उद्योग की। अब हमने जैसा कहा कि वस्त्र उद्योग में भी सूती वस्त्र उद्योग का प्रमुख स्थान है, तो हम देखते हैं कि इस उद्योग का विकास कैसे हुआ, कब से प्रारंभ हुआ। तो सूती वस्त्र उद्योग भारत का एक प्राचीन और सुसंगठित उद्योग है और इस उद्योग से प्रत्यक्ष रूप से भी हमने देखा सूती वस्त्र उद्योग से ही लगभग दस दशमलव दो लाख लोगों को रोजगार जो है वो प्राप्त होता है। साथ ही साथ इसमें लाखों जो हथकरघा बुनकर हैं, कपास उगाने वाले कृषक हैं, इनको भी यह अप्रत्यक्ष रूप से रोजगार उपलब्ध कराता है। मतलब सूती वस्त्र बन रहा है तो ये तो हमें पता है कि अभी हमने सबसे पहले बात की कि कपास से जो निकाली जाती है रेशे, उनसे महीन धागे बनाए जाते हैं और उसके बाद फिर उसे वस्त्र के रूप में उसकी बुनाई की जाती है। तो अप्रत्यक्ष रूप से यदि हम देखें तो जो इसके लिए वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल हमने बात की कि कपास है, तो कपास में भी लाखों कृषकों को रोजगार जो है वो प्राप्त हुआ है और साथ ही साथ इससे जो रेशे निकाले जाते हैं और रेशों से फिर जब धा, धागे जो हैं वो बुने जाते हैं तो इसमें भी हथकरघा बुनकरों और कपास उत्पादक कृषकों के माध्यम से हम देखें कि लाखों लोगों को रोजगार प्राप्त हो रहा है। अब इसके बाद हम देखते हैं कि ये हमारा प्रमाण के रूप में प्रत्यक्ष प्रमाण है जो मिस्र में ईसा से लगभग 2000 वर्ष पूर्व पिरामिड में जो मृत शरीर होते थे, उन मृत शरीरों को जो भारतीय मलमल के कपड़े में लिपटे हुए ये मृत शरीर जो है वो पाए गए। तो ये प्रत्यक्ष प्रमाण है हमारे सामने कि हमारे इस वस्त्र उद्योग का कितना पुराना इतिहास है और साथ ही साथ इसकी क्वालिटी का कितना महत्व है, जो पूरे हमारे देश के साथ साथ विदेशों में भी इसकी काफ़ी डिमांड जो है वो आ, मिलती है। अब प्राचीन मिस्र के साथ ही साथ हम बात करें कि प्राचीन रोम, प्राचीन जो रोम था उसमें भी हम देखते हैं कि भारत के जो मलमल के कपड़े हैं और मलमल के साथ उसमें जो छींट वाले वस्त्र थे वो पहने जाते थे और ये पहनकर लोग जो है वो अपने आप को बहुत गौरवशाली महसूस करते थे। अब हम देखते हैं कि भारत की आ, मतलब उद्योग का इतिहास कब से प्रारंभ हो रहा है। तो भारत की सबसे पहली वस्त्र उद्योग की बात करें तो आधुनिक मिल जो है वो आ, सन 1818 में कोलकाता के आ, पास जो फोर्ट ग्लास्टर नामक स्थान है वहाँ पर की गई और यह कुछ समय के बाद ही बंद हो गया, बहुत समय तक इसका संचालन नहीं हो पाया था। फिर हम देखते हैं इसका वास्तविक आरंभ, वास्तविक रूप से आरंभ जो है वो अठारह में हुआ, जब कवास जी डाबर ने मुंबई में पहली कपड़ा मिल की स्थापना की थी। तब से ही इस सूती वस्त्र उद्योग का भारत में हम वास्तविक आरंभ मान सकते हैं। अब मुंबई में इस उद्योग की स्थापना के लिए कुछ अनुकूल भौगोलिक परिस्थितियाँ थीं, जिसके कारण वहाँ पर इस उद्योग की स्थापना की गई, जिसमें मुंबई की जो भौगोलिक परिस्थितियाँ हैं वो बहुत ज़्यादा सहायक रहीं। और बाद में कई हम देखें कि मुंबई के साथ-साथ कई जिलों में भी और अलग-अलग राज्यों में इन मिलों की स्थापना जो है वो की गई। तो 1947 तक, आज़ादी तक की यदि हम बात करें तो ये जो प्रारंभिक या हम वास्तविक आरंभ देखे थे अठारह सौ चौवन, जब मुंबई में कवाजी डाबर ने मुंबई में सूती वस्त्र उद्योग की प्रथम नींव रखी थी, उसके बाद 1947 तक के समय में हम देखते हैं कि इनकी संख्या जो है वो काफ़ी बढ़ गई और ये कारखानों की संख्या बढ़कर 423 हो गई थी। भारत के जब भारत का देश का, जब देश का विभाजन हुआ आज़ादी के बाद, तो इस देश के विभाजन से सर्वाधिक जो हम कह सकते हैं नुकसान उद्योगों में वो सूती वस्त्र उद्योग को हुआ, क्योंकि विभाजन के बाद बहुत सारे जो कारखाने थे या हम कहें कपास उत्पादक जो क्षेत्र थे और मिलें जो थी वो भारत से ज़्यादा पाकिस्तान में चली गई। और हम देखते हैं कि देश के विभाजन के बाद इस उद्योग को बहुत ज़्यादा हानि हुई और भारत के हिस्से में जो स्वतंत्रता तक 423 कारखाने हो गए थे सूती वस्त्र उद्योग के, वो 423 में से 409 कारखाने ही भारत के हिस्से में आए। लेकिन हम देखें जो कपास उत्पादक क्षेत्र था देश का, हमारे भारत का, उस कपास उत्पादक क्षेत्र का लगभग 27% भाग ही हमारे देश के हिस्से में आया। तो इस भारी क्षति के बाद जो स्वतंत्रता के बाद इस उद्योग का बहुत ज़्यादा और विकास कर विकास किया गया और 2015 में हम देखते हैं कि जो कारखानों की संख्या है वो बढ़कर लगभग 3400 हो गई। मतलब देश के विभाजन से जो इस उद्योग को हानि हुई थी, बहुत ज़्यादा क्षति हुई थी, उसको फिर से रिकवर करने की कोशिश की गई और इस उद्योग में बहुत ज़्यादा ध्यान दिया गया और इसके विकास के लिए बहुत अधिक प्रयास जो है वो किए गए।
अब हम देखते हैं कि भारत में सूती वस्त्र उद्योग की अवस्थिति के, मतलब हमें मालूम है कि कोई भी उद्योग, हमने इसके पहले लौह इस्पात उद्योग पढ़ा था और हमने इस पर चर्चा भी की थी कि कोई भी उद्योग का जो स्थानीकरण होता है, मतलब किसी स्थान पर जब कोई उद्योग स्थापित किया जाता है तो उसके स्थानीकरण के कुछ प्रमुख कारक होते हैं। तो आइए हम बात करते हैं कि सूती वस्त्र उद्योग के स्थानीकरण के या उसकी अवस्थिति के प्रमुख कारक कौन से हैं कि भारत के अलग-अलग हिस्सों में, अलग-अलग राज्यों में इस उद्योग की स्थापना जो है वो की गई है। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं जो रंगाई और धुलाई की जाती है वस्त्रों की, उसके लिए विभिन्न प्रकार के रसायन की आवश्यकता होती है। साथ ही साथ सूती वस्त्र उद्योग के लिए बहुत अधिक मात्रा में, पर्याप्त मात्रा में और सस्ते श्रम की भी आवश्यकता होती है। अब परिवहन और संचार तो आपके प्रत्येक उद्योग के लिए आवश्यकता है, क्योंकि कच्चा माल जो आयात किया जाता है और निर्यात माल उसे अलग-अलग स्थानों पर भेजने के लिए परिवहन और संचार तो एक अनिवार्य कारक हम कह सकते हैं। इसके बाद यदि हम भौगोलिक परिस्थितियों की बात करें तो हम देखते हैं कि जो नम जलवायु वाले जो क्षेत्र होते हैं और विशेषकर जो समुद्र तटीय क्षेत्र हम कह सकते हैं, वो चूँकि समुद्र तटीय क्षेत्र एक नम जलवायु वाला क्षेत्र होता है, इसलिए किसी भी तटीय जलवायु वाले क्षेत्र में या नम जलवायु वाले क्षेत्र में इस उद्योग का बहुत विकास होता है, क्योंकि यहाँ पर जो कपास का उत्पादन किया जाता है, फिर उससे जो धागों की बुनाई <coughs> फिर उससे धागों की जो बुनाई की जाती है तो नम जलवायु में कपास के धागे जो हैं वो बहुत कम टूटते हैं। इसके बाद हम देखते हैं जो हमारे भारत की, पूरे भारत की उष्णकटिबंधीय जलवायु है, तो इस उष्णकटिबंधीय जलवायु और साथ ही साथ जनसंख्या के दृष्टिकोण से भी हमें पता है कि हमारे भारत का विश्व में दूसरा स्थान है। तो अभी हमने बात की थी कि सस्ता श्रम जो है और पर्याप्त मात्रा में श्रम, ये दोनों ही एक अनिवार्य कारक है सूती वस्त्र उद्योग के लिए। इसमें हम देखते हैं हमारे भारत की जो जलवायु है, जो उष्णकटिबंधीय जलवायु और साथ ही साथ जो अधिक जनसंख्या का क्षेत्र है, ये दोनों ही कारक जो हैं वो हमारे भारत में सूती वस्त्र उद्योग के विकास के लिए एक बहुत बड़ा बाजार जो है वो निर्मित करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं यहाँ कपास का महत्व जो है वो इसी बात से हम लगा सकते हैं कि भारत का लगभग 80% सूती वस्त्र उद्योग का जो विकास है वो जितने भी भारत में कपास उत्पादक क्षेत्र हैं उन्हीं क्षेत्रों में सूती वस्त्र उद्योग का विकास हुआ है।
अब चूँकि हमें पता है कि सूती वस्त्र उद्योग में कपास जो कच्चा माल है एक शुद्ध कच्चा माल है। शुद्ध कच्चा माल है मतलब इसके निर्माण की प्रक्रिया में जब इससे कपड़ों की बुनाई की जाती है, धागे बनाए जाते हैं और उसके बाद कपड़ों की बुनाई की जाती है, तो कच्चे माल और तैयार माल के वजन में कोई भी अंतर नहीं पड़ता। इसलिए कपास जो है वो एक शुद्ध कच्चा माल होता है और इसके निर्माण की प्रक्रिया में चूँकि भार कम नहीं हो रहा है, इसलिए कपास और निर्मित जो वस्त्र हैं, तैयार माल, इनके परिवहन लागत में भी कोई विशेष अंतर नहीं होता। इसलिए चाहे हम कपास उत्पादक क्षेत्र से थोड़ा दूर स्थापित करें सूती वस्त्र उद्योग को या बाजार से, बहुत विशेष अंतर नहीं पड़ता। इसीलिए जो भी कपास उत्पादक क्षेत्र हैं वहीं पर सूती वस्त्र उद्योग का जो है विकास किया जाता है, क्योंकि जब तैयार माल को हम बाजार तक पहुंचाएंगे तो उसकी परिवहन लागत में बहुत ज़्यादा अंतर नहीं होता। अब भारत में जो सूती वस्त्र, सूती वस्त्रों का निर्माण है वो निम्नलिखित तीन क्षेत्रों में किया जाता है, जो आपको पता होना चाहिए। पहला हम देखते हैं कारखानों के माध्यम से, जिसे हम मील कहते हैं, और दूसरा है जो शक्ति चालक करघे होते हैं, मशीन के माध्यम से जिसमें वस्त्रों, वस्त्र जो है वो तैयार किए जाते हैं, जिसे हम पावर लूम्स कहते हैं। और तीसरा जो है हथकरघा, जिसमें हाथ चलित करघों की सहायता से वस्त्रों की बुनाई की जाती है, जिसे हम हथकरघा या हैंडलूम्स भी कहते हैं। तो भारत में इन तीन क्षेत्रों से वस्त्र जो है वो तैयार किए जाते हैं। अब हम देखते हैं सूती वस्त्र उद्योग का वितरण। भारत के किन किन क्षेत्रों में सूती वस्त्र उद्योग जो है वो वितरित है या सूती वस्त्र उद्योग जो है वो स्थापित है। तो इसमें हम देखते हैं कि सूती वस्त्र उद्योग लगभग 100 नगरों में वितरित है। इसका वितरण जो है वो भारत के लगभग 100 नगरों में वितरण है। लेकिन इसके बावजूद हम यदि बात करें कि इन 100 नगरों में भी जो प्रमुख केंद्र हैं, तो इस सूती वस्त्र उद्योग के प्रमुख केंद्र जो है वो पंचभुज प्रदेश के अंतर्गत आते हैं, प्रमुख सूती वस्त्र उद्योग के केंद्र। अब ये पंचभुज प्रदेश क्या है भाई? तो हम देखते हैं पंचभुज के जो पांच बिंदु हैं वो आपके क्रमशः अहमदाबाद, मुंबई और उसके बाद हम देखते हैं शोलापुर, नागपुर, इंदौर और उज्जैन। ये इस पंचभुज के पांच केंद्र हैं।
अब इनके अतिरिक्त महाराष्ट्र, गुजरात, इसके बाद तमिलनाडु और ये जो तीन क्षेत्र हैं ये सूती वस्त्र के अग्रणी उत्पादक या सर्वाधिक उत्पादन करने वाले राज्य हैं। अब क्रमशः हम बात करते हैं एक-एक राज्यों पर कि वहाँ पर ऐसी कौन सी परिस्थितियाँ हैं या कौन से कारक जो हैं वो सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना के लिए उत्तरदायी हैं। तो अब इसमें हम बात करते हैं सबसे पहले महाराष्ट्र। महाराष्ट्र जो है वो पूरे भारत देश का सबसे अधिक या हम कह सकते हैं अग्रणी वस्त्र उत्पादक है, सर्वाधिक उत्पादन करने वाला। इसमें भी हम देखें कि यह राज्य जो है महाराष्ट्र पूरे भारत का लगभग 38% कपड़ा और 30% जो है वो सूत तैयार करता है। पूरे भारत के जो उत्पादन है कपड़े का, यदि हम उसको 100% मान लें तो इसका 38% जो उत्पादन है वो अकेले महाराष्ट्र करता है और कपास के माध्यम से जितना भी सूत का उत्पादन होता है उसका 30% जो है वो महाराष्ट्र उत्पादित करता है। यहाँ कुल 125 मिलें हैं, जिसमें 60 मिलें जो है वो अकेले मुंबई में ही स्थापित हैं। लेकिन अब यहाँ पर की वर्तमान स्थिति की हम बात करें तो यहाँ की बहुत सारी मिलें जो हैं वो बंद हो गई हैं और इसका विकास जो पहले स्थापना के बाद बहुत अधिक जो विकास किया था सूती वस्त्र उद्योग ने, वो हम कहें कि उसकी अपेक्षा ये बहुत अधिक पिछड़ गया है। तो अब हम देखते हैं कि मुंबई में सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना के प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं। तो प्रारंभिक जो उन्नति हम कह सकते हैं, अभी हमने बात की थी कि भाई महाराष्ट्र में ही कवासजी डाबर ने अठारह सौ चौवन में सूती वस्त्र मिल की स्थापना की थी। तो प्रारब्ध हम कह सकते हैं कि प्रारब्ध जो है वो मुंबई से हुआ, वास्तविक प्रारब्ध। तो उसके कौन-कौन से कारक थे जो मुंबई को इस प्रारब्ध का लाभ मिला? तो हम देखते हैं कि मुंबई की जो जलवायु है, नम जलवायु, चूँकि ये तटीय क्षेत्र है, इसलिए हमने बात भी की थी कि कपास उत्पादन के लिए नम जलवायु आवश्यकता होती है और यहाँ पर जो कपास से धागे बुने जाते हैं तो नम जलवायु में ये धागे कम टूटते हैं। और मुंबई की जलवायु तटीय जलवायु है और प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र में है, जो इसके सूती वस्त्र उद्योग स्थापना का एक महत्वपूर्ण कारक है।
मुंबई जो है ये एक प्रमुख केंद्र हम कह सकते हैं परिवहन का और संचार का, जो चारों तरफ से भारत के हर क्षेत्र से ये परिवहन के माध्यम से जुड़ाव है इसका। चाहे हम रेल मार्ग की बात करें या हम एयरपोर्ट की बात करें या सड़क मार्ग की बात करें, तो हर जगह से इसकी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है। तो परिवहन और साथ ही साथ बाजार, बहुत अधिक जनसंख्या यहाँ निवास करती है और इसके जितने भी आसपास के क्षेत्र हैं, चाहे हम मध्य प्रदेश की बात कर लें, गुजरात की बात कर लें, और चूँकि ये परिवहन के माध्यम से देश के जितने भी बड़े बाजार हैं उनसे इसकी कनेक्टिविटी बहुत अच्छी है, इसलिए परिवहन और इसके साथ-साथ बाजार की सुविधा भी इस क्षेत्र को प्राप्त थी, जिसके कारण यहाँ पर प्रारब्ध में ही सूती वस्त्र उद्योग जो है वो बहुत अधिक विकास किया था। इन सभी के अतिरिक्त हम देखते हैं कि मुंबई जो है वो एक महत्वपूर्ण बंदरगाह है और बंदरगाह स्थिति होने के कारण ये विदेशों से लंबे रेशे वाली कपास और साथ ही जो बड़ी मशीनें हैं उसका आयात जो है वो बहुत आसानी से कर लेता है, जो सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना में एक महत्वपूर्ण कारक है। इसके बाद हम देखते हैं कि इसका पूरा पृष्ठ प्रदेश जो है मुंबई का वो एक काली मिट्टी का क्षेत्र है, जो सूती वस्त्र उद्योग के लिए कच्चा माल जो हम कपास कहते हैं उसके उत्पादन के लिए एक आदर्श मिट्टी जो है होती है काली मिट्टी, तो कपास उत्पादन भी बहुत अधिक होता है, इसलिए भी यहाँ पर सूती वस्त्र उद्योग की स्थापना जो है वो की गई है। अब इसके बाद हम देखते हैं यहाँ पर जो सूती वस्त्र उत्पादित की जाती है उसकी विदेशों में बड़ी मांग है, तो इस कारण भी यहाँ इस क्षेत्र के जो सूती वस्त्र उद्योग हैं उनका विकास बहुत अधिक हुआ। तो हमने देखा कि मुंबई को प्रारब्ध का भी लाभ मिला और इस वजह से यहाँ पर सूती वस्त्र जो उद्योग है उसका विकास बहुत अधिक तेजी से हुआ। अब महाराष्ट्र के बाद हम देखते हैं गुजरात। गुजरात जो है वो दूसरा महत्वपूर्ण सूती वस्त्र उत्पादक राज्य है और यहाँ पर हम देखते हैं कि कुल 118 मिलें हमें मिलती है गुजरात में, जिसमें 67 या सड़सठ मिलें जो हैं वो सिर्फ अहमदाबाद में हैं। अब हम देखते हैं कि गुजरात में सूती वस्त्र उद्योग का जो विकास हुआ है उसके लिए कौन-कौन से कारक उत्तरदायी हैं। गुजरात में अहमदाबाद जो है वो सूती वस्त्र का एक प्रमुख केंद्र है और इसके प्रमुख केंद्र होने के जो प्रमुख कारण हैं ये है कि अहमदाबाद एक प्रमुख कपास उत्पादक क्षेत्र है जिससे कच्चा माल इसे मिल जाता है और साथ ही साथ जो कप, कच्चा माल कपास का यहाँ उत्पादन अधिक होता है, उसका कारण है कि यहाँ पर नम जलवायु या आर्द्र जलवायु है, साथ ही साथ सस्ती जल विद्युत मिल जाती है, यहाँ पर सस्ते और कुशल श्रमिक भी मिलते हैं और इस क्षेत्र का या इस केंद्र का भी यातायात या परिवहन से सभी क्षेत्रों से बहुत अच्छी तरह से कनेक्टिविटी है, जिसके कारण यातायात की भी सुविधा इसे उपलब्ध हो जाती है। इसके साथ ही हम देखते हैं कि मुंबई की तरह जल विद्युत तो इसे प्राप्त हो ही रहा है अच्छी मात्रा में, और साथ ही साथ मुंबई की अपेक्षा सस्ती भूमि जो है वो अहमदाबाद में उपलब्ध हो जाती है, जो इस पूरे क्षेत्र में इसके सूती वस्त्र उद्योग के विकास के लिए उत्तरदायी है। अब हम तीसरे क्षेत्र की बात करते हैं जो है मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश में भी हम देखते हैं कि यहाँ सूती वस्त्र उद्योग की अवस्थिति का प्रमुख कारण यहाँ कपास जो है वो प्रचुर मात्रा में मिलता है। इस सूती वस्त्र मिलों को शक्ति प्रदान करने के लिए यहाँ कोयला जो है ये भी पर्याप्त मात्रा में मिल जाता है पास के क्षेत्रों से। साथ ही साथ पिछड़ा क्षेत्र होने के कारण आर्थिक दृष्टिकोण से सस्ते श्रम भी आसानी से उपलब्ध हो उपलब्ध हो जाते हैं। अब पूरे मध्य प्रदेश की हम बात करें तो यहाँ पर सूती वस्त्र के जो प्रमुख केंद्र हैं वो हैं ग्वालियर, उज्जैन, इंदौर, देवास, रतलाम, जबलपुर और भोपाल। ये जो है ये मध्य प्रदेश में सूती वस्त्र उत्पादन के प्रमुख केंद्र हैं। इसके बाद अगला जो महत्वपूर्ण राज्य है वो है पश्चिम बंगाल। बच्चों, हम सभी को पता है कि पश्चिम बंगाल में भी जो सूती वस्त्र का एक प्रमुख केंद्र है वो है हमारा कोलकाता। और कोलकाता की स्थिति भी आ, क्या है, तटीय जलवायु वाला क्षेत्र है वो, और तटीय जलवायु होने के कारण आर्द्र और नम जलवायु वहाँ उपलब्ध होती है, जो यहाँ सूती वस्त्र मिलों की स्थापना के लिए और उसके विकास के लिए प्रमुख रूप से उत्तरदायी हैं। इनके अतिरिक्त तटीय तटीय क्षेत्र होने के कारण ये एक प्रमुख बंदरगाह है और बंदरगाह होने के कारण इसे बाहरी क्षेत्रों से या हम कहें विदेशों से मशीनों को या लंबे रेशे वाली कपास को आयात करने में कोई कठिनाई नहीं होती और साथ ही साथ यहाँ से तैयार माल को वापस दूसरे देशों में भेजने में भी आसानी होती है। इन सभी के अतिरिक्त हम देखते हैं कि इसे रानीगंज से कोयला जो है वो प्राप्त हो जाता है। पूरा कोलकाता जो है वो एक घनी जनसंख्या वाला क्षेत्र है और इस घनी जनसंख्या से इसे बाजार के साथ साथ सस्ता श्रम भी मिल रहा है।
रसायन उद्योग से इसे रंगने के लिए, धागों को रंगने और उसे धोने की भी सुविधा प्राप्त है। अब यहाँ पर जो प्रमुख केंद्र हैं सूती वस्त्र उद्योग के पश्चिम बंगाल में, उनमें प्रमुख हैं हावड़ा, मुर्शिदाबाद, हुगली और इसके साथ साथ श्यामनगर और पानीहर। ये प्रमुख केंद्र हैं सूती वस्त्र उत्पादन के। अगला जो प्रमुख सूती वस्त्र उत्पादक राज्य है उनकी, उसकी हम बात करें तो उत्तर प्रदेश है। उत्तर प्रदेश भी जो है यहाँ पर हम सूती वस्त्र का या सूती वस्त्र केंद्रों केंद्रों की बात करें तो उत्तर प्रदेश के अधिकतर पश्चिमी हिस्से में सूती वस्त्र केंद्रों की स्थापना या विकास जो है वो सर्वाधिक हुआ है और इसके पश्चिमी क्षेत्र में अधिक विकास के प्रमुख कारण हैं यहाँ की घनी जनसंख्या, परिवहन की सुविधा, सस्ता श्रम और <coughs> इन सभी के अतिरिक्त यदि हम बात करें तो इसका सबसे बड़ा सूती वस्त्र का जो केंद्र है उत्तर प्रदेश का वो है कानपुर और इसे कानपुर को उत्तर प्रदेश का मानचेस्टर के नाम से भी जाना जाता है। यहाँ पर सूती वस्त्रों की लगभग चौदह मिलें हैं और अगर हम उत्तर प्रदेश में अन्य केंद्रों की बात करें तो हम देखते हैं मुरादाबाद, वाराणसी, बरेली, अलीगढ़ है, मोदीनगर, सहारनपुर और इसके साथ साथ रामपुर और मिर्जापुर, ये प्रमुख केंद्र हैं सूती वस्त्रों के। अगला राज्य देखें हम तमिलनाडु, जो सूती वस्त्र उत्पादन के लिए एक प्रमुख राज्य है। तमिलनाडु ये देश की, यहाँ पर देश की सबसे अधिक चार सौ उनतालीस, फोर थर्टी नाइन मिले हैं और जिसमें से चार सौ सोलह मिले जो हैं वो सिर्फ कताई की हैं और अधिकांश मिलें जो हैं यहाँ पर की वो छोटे आकार की हैं। इसलिए यहाँ पर जो कुल उत्पादन होता है ये कम है और इस राज्य में कोयम्बटूर जो है वो सबसे बड़ा केंद्र है और कोयम्बटूर को तमिलनाडु का मानचेस्टर के नाम से भी हम जानते हैं। पूरे तमिलनाडु में या हमने देखा कि इस राज्य में 439 मिलें हैं, जिसमें कोयम्बटूर में 200 मिलें हमें मिलती हैं और इसके बाद कोयम्बटूर के बाद तमिलनाडु का दूसरा प्रमुख केंद्र जो है वो चेन्नई है और चेन्नई में 10 मिलें जो हैं वो सूती वस्त्र की हैं। इसके बाद अन्य जो प्रमुख केंद्रों की हम बात करें तमिलनाडु के तो उसमें तिरुनेलवेली है, तिरुचिरापल्ली और मदुरई, सलेम और तूतीकोरन और काकीनाडा जो है प्रमुख केंद्र हैं सूती वस्त्र के।
अब इन राज्यों के अतिरिक्त, इन प्रमुख छह राज्यों के अतिरिक्त भारत के और अन्य केंद्र भी हैं जहाँ पर सूती वस्त्र का उत्पादन होता है, जिसमें है आंध्र प्रदेश और आंध्र प्रदेश के गुंटूर और पूर्वी गोदावरी क्षेत्र और देवगिरी में उत्पादन होता है। आंध्र प्रदेश के बाद हम तेलंगाना देखें जहाँ पर हैदराबाद और सिकंदराबाद प्रमुख केंद्र हैं। फिर केरल की हम बात करें तो केरल में तिरुवनंतपुरम है, इसके बाद अलप्पी, क्विलोन और अलगप्पा, अलवाय, ये केरल के प्रमुख सूती वस्त्र केंद्र हैं। फिर बिहार, बिहार में हम देखते हैं गया, पटना, भागलपुर और भदानी, ये प्रमुख क्षेत्र हैं। फिर आ, इनके अलावा राजस्थान भी एक प्रमुख सूती वस्त्र उत्पादक क्षेत्र है, जिसमें हम पाली, विजयनगर, किशनगढ़, गंगानगर, इसके बाद भवानी मंडी जो है, भीलवाड़ा, उदयपुर, जयपुर और कोटा, ये प्रमुख क्षेत्र हैं। और राजस्थान के बाद हम आ जाते हैं पंजाब में, तो पंजाब में हम देखते हैं अमृतसर, लुधियाना, ये जो है प्रमुख केंद्र हैं। इन सब के अतिरिक्त भी हरियाणा और कर्नाटक में प्रमुख रूप से सूती वस्त्र का उत्पादन होता है। तो ये हो गई सूती वस्त्र उत्पादन या उसके प्रमुख केंद्रों की बात, उनकी अवस्थिति में जो सहायक कारक हैं उनके विषय पर हमने चर्च, चर्चा की। अब हम बात करते हैं इस सूती वस्त्र उद्योग की कुछ प्रमुख समस्याएँ हैं जिसे, जिसका सामना जो है वो भारत को, हमारे देश को करना पड़ रहा है। तो ये कौन-कौन सी समस्याएँ हैं, इस पर हम बात कर लेते हैं।
हमने भी बात की कि सूती वस्त्र उद्योग के स्थानीयकरण के कारक कौन-कौन से हैं, भारत में उसका उत्पादन और वितरण। अब इसके बाद हम देखते हैं कि भारत में सूती वस्त्र उद्योग की कौन-कौन सी समस्याएँ हैं जिसके कारण इसका जो विकास है उस पर प्रभाव पड़ रहा है। तो इसमें सबसे पहले हम देखते हैं कि जो भारत का सूती वस्त्र उद्योग है इसे सिंथेटिक कपड़ों से या सिंथेटिक कपड़ों के उद्योग से बड़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है। अब ये प्रतिस्पर्धा क्यों है? क्योंकि जो सिंथेटिक रेशे होते हैं वो बहुत ही मजबूत होते हैं, या हम ये कहें कि अपनी मजबूती, टिकाऊपन और धोने पर ये सिकुड़ते नहीं हैं। इन गुणों के कारण इसका जो प्रयोग है वो कपड़ा बनाने में अधिक हो रहा है वर्तमान समय में, जिसके कारण सूती वस्त्र उद्योग को इस सिंथेटिक कपड़ों से बड़ी ही प्रतियोगिता या हम कहें प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है। दूसरी चीज हमने देखी थी कि भारत में जो लंबे रेशे वाली कपास है उसका उत्पादन जो है वो बहुत ही कम होता है, तो इसकी कमी का भी सामना करना पड़ रहा है इस उद्योग को। तीसरा है जो उत्पादन होता है सूती वस्त्र उद्योग में वस्त्रों का, उसमें पुरानी मशीनों का बहुत अधिक प्रयोग किया जाता है और इस पुरानी मशीनों के अधिक प्रयोग से उत्पादन और साथ ही साथ उसकी गुणवत्ता में भी बहुत कमी आती है। चौथा हम देखते हैं कि भारत के सूती वस्त्र उद्योग को विदेशी बाजार से भी बहुत ही ज़्यादा प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ता है। तो ये कुछ समस्याएँ हैं सूती वस्त्र उद्योग की। बोलो। भारत में सूती वस्त्र के उत्पादन में प्रगति को हम इस तालिका के माध्यम से समझते हैं। आपके सामने 1950-51 से लेकर 2002-3 के मध्य के आंकड़े दिए गए हैं। इसमें सूत का जो उत्पादन है वो करोड़ किलोग्राम में और वस्त्र का जो उत्पादन है वो मिल क्षेत्र के उत्पादन, हथकरघा, पावर लूम और अन्य क्षेत्र के वस्त्र उत्पादन का जो डेटा है वो आपके सामने यहाँ पर दिख रहा है। तो तालिका से हम समझ लेते हैं। 1950-51 में हम देख रहे हैं 59.1 करोड़ किलोग्राम जो है सूत का उत्पादन किया गया। यही वस्त्र के उत्पादन को हम देखते हैं, ये करोड़ वर्ग मीटर में है आपके जो आंकड़े हैं वो। मिल क्षेत्र में मिलों के माध्यम से जो उत्पादन हुआ वस्त्र का वो 372.7 करोड़ वर्ग मीटर, हथकरघा, पावर लूम और अन्य का जो उत्पादन है वो 101.3 करोड़ वर्ग मीटर और इन सभी को मिलाकर मतलब सूत और वस्त्र का जो उत्पादन है, चाहे वो मिल क्षेत्र का हो, हथकरघा, पावर लूम और अन्य क्षेत्र के टोटल जो प्रोडक्शन हुआ है वो 474.0 आ, हमको देखने को मिलता है। 1960-61 की स्थिति हम देखें तो सूत का उत्पादन बढ़कर 80.1 हो गया, मिल क्षेत्र का 464.9 हो गया, हथकरघा, पावर लूम और अन्य क्षेत्र में 209.1 हो गए और टोटल जो प्रोडक्शन है वो बढ़कर 674.0 हो गया। 1970-71 में हम देख रहे हैं ये बढ़कर सूत का जो उत्पादन है वो 101.6, मिल क्षेत्र के वस्त्र के उत्पादन में थोड़ी सी हमें कमी देखने को मिलती है, जो 1960-61 में 464.9 था, वो 1970-71 में हमें 416.4 देखने को मिलता है, थोड़ी कमी आई है। और हथकरघा, पावरलूम और अन्य क्षेत्र के प्रोडक्शन हम देखें तो इसमें लगभग डबल या दुगने से जो है थोड़ी और अधिक वृद्धि हुई है, जो आपका 209.1 था 1960 और 61 में, वो 1970 और 71 में four four double five point nine हो गया। और टोटल जो प्रोडक्शन है वो बढ़कर 870.0 हो गया। 1980 और 81 में हम देखते हैं सूत का प्रोडक्शन 129.8, मिल क्षेत्र का जो प्रोडक्शन है थोड़ी सी इसमें वृद्धि हुई है 416.8, हथकरघा, पावरलूम और अन्य क्षेत्र में six six eighty two point zero और टोटल प्रोडक्शन जो है वो 1098.8 हो गया है। 2000 2001 के बीच हम देखें तो सूत का प्रोडक्शन 182.4, मिल क्षेत्र के प्रोडक्शन 167.0, हथकरघा, पावरलूम और अन्य क्षेत्र में वस्त्र का जो उत्पादन है उसमें हमें आशातीत वृद्धि और बहुत ज़्यादा वृद्धि देखने को मिल रही है, जो आपका 3800.5 हो गया है। और इस प्रकार से टोटल प्रोडक्शन जो है वो 3967.8 हो गया। अब 2002-3 में हम देखते हैं सूत का प्रोडक्शन जो है वो 149.6 है, मिल क्षेत्र के वस्त्र के उत्पादन 166.2, हथकरघा, पावरलूम और अन्य क्षेत्रों में वस्त्र उत्पादन 3483.5 और इस प्रकार टोटल प्रोडक्शन बढ़कर हो गया 4197.3।